दोस्तो अगर आप भी महिंदर सिंग दोनी को भारतिय क्रिकेट का लेजेंड मानते हैं तो हमारी वीडियो को लाइक जलूर कीजिएगा दोस्तो भारत और न्यूजिलेंड के बीच चल रहे टेस्स मुकाबले के तीसरे दिन में भारतिय गेंद बाजो के द्वारा बेहद ही शांदार वापसी देखने को मिली है और इस वापसी के मुख्य आकरशन बने भारतिय टीम के स्पिनर ओल राउंडर अक्षर पटेल जिनोंने न्यूजिलेंड के बल्लेबासो को एक एक करके पवेलियन का रास्ता दिखाया और उनकी शांदार गेंद बाजी को देखकर भारतिय टीम के पूर्व कप्तान महेंदर सिंग धोनी ने उनकी बढ़ाई करते हुए एक बयान दिया तो चलिए दोस्तों आपको बताते हैं क्या कहा महेंदर सिंग धोनी ने अक्षर पटेल के बारे में लेकिन उससे पहले आप सभी को क्या लगता है क्या भारतिय टीम इस मुकाबले को जीत कर टेस्ट रंखला में बढ़त बना पाएगी या नहीं हमें अपनी राय नीचे दिये गए कॉमेंट बॉक्स में कॉमेंट करके जरूर बताईएगा दोस्तों कानपूर के ग्रीन पार्क स्टेडियम में भारत और न्यूजिलेंड के बीच खेले जा रहे टेस्स सीरीज के पहले टेस्स मुकाबले में बेहधी रोमांचक मुकाबला देखने को मिल रहा है एक तरफ जहां पहले दिन भारतिये टीम के बलेबाजों का बोल बाला रहा था वहीं दूसरे दिन न्यूजिलेंड के गेंद बाजों ने और बलेबाजों ने ऑलरान प्रदर्शन करके भारतिये टीम को इस मुकाबले में पीछे धकेलने की कोशिश की लेकिन तीसरे दिन की शुरुआत होते ही इस तरह का प्रदशन करके दिखाया जिसे देखकर कीवी टीम के तोते ओड़ गए भारतिय गेंदबाजों के आगे न्यूजिलेंड के बल्लेबाज पूरी तरह से बिलगते नजार आए और ओपनर विल यंग और टॉम लेथम के सिवाए कोई भी बल्लेबाज चलने में काम्याब नहीं हो सका और भारतिय टीम की शांदार वापसी का मुख्य सितारा रहे टीम के स्पिनर ओल राउंडर अक्षर पटेल जिन्होंने न्यूजिलेंड की टीम के 6 बड़े बल्लेबाजों को आउट करके भारतिय टीम की इस खेल में शांदार वापसी कराई और उनकी इस बहतरीन गेनबाजी को देखकर भारतिय टीम के पूर्व कप्तान महेंदर सिंग धोनी ने बयान देते हुए कहा कि अक्षर के अंदर जो प्रतिवा है वो बेहद ही शांदार है वो जानते है कि उन्हें किस तरह की परिस्थिती में कैसी गेनबाजी करनी है और इसलिए वो भारतिय टीम के कैसे गेनबाज है जिन पर आख बन करके बरोसा किया जा सकता है क्योंकि जिस तरह उन्होंने कीवी बल्लेबास टॉम लेथम, रॉस टेलर, हैंडरी निकोलस जैसे बड़े-बड़े सूर्माओं को आउट किया है वो और किसी गेंदबास के बसकी बात नहीं है क्योंकि ये सभी बल्लेबास विश्व के शांदार बल्लेबासों में शामिल है इसके बाद उन्होंने अक्षर पटेल की गेंदबासी को खास बताते हुए कहा क्योंकि उनकी गेंदफेकने की कला बेहद ही शांदार है क्योंकि वो बल्लेबाजों को मूर्ख बनाने में काम्याब रहते हैं वो जो दिखाते हैं उससे कुछ अलग ही करके देते हैं इसलिए उनकी गेंदवाजी को समझ पाना किसी भी बल्लेबाज के लिए बेहद ही मुश्किल होता है और यही कारण है कि वो बड़े-बड़े मुकाबलों में भी ऐसा शांदार प्रदर्शन करने में काम्याब रहते हैं दोस्तो महेंदर सिंग धोनी के इस बयान के बाद तो यह साफ नजर आता है कि अक्षर पटेल भारतिय टीम के कितने बड़े गेंदबाज हैं क्योंकि दूसरे दिन जहां भारतिय टीम एक भी विकेट लेने में काम्याब नहीं हो सकी थी वहीं अक्षर पटेल ने अगले ही दिन छे विकेट लेकर न्यूजिलेंड के बढ़त बनाने के अर्मानों पर पानी भेड़ दिया लेकिन दोस्तों आप सभी को क्या लगता है क्या भारतिय टीम इस वापसी का फायदा उठाते हुए न्यूजिलेंड को हार का स्वाच चखा पाएगी या नहीं हमें अपनी राय नीचे दिये गए कॉमेंट सेक्शन में कॉमेंट करके जरूर बताईएगा और ऐसी शांदार खबरों के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजेगा धन्यवाद